पूरे ब्रह्मान्ड का संचालन प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से एक शक्ती के द्वारा होता है। मंदिर में इस शक्ती को देवी कह लीजिये या ससुराल में बहू या माईके में बेटी। ये सारी शक्तिया एक शक्ती में जाकर विलीन हो जाती हैं। जिसे हम मा कहते हैं, ये शब्द तो कहने के लिए एक है, लेकिन इसके रूप अनेक हैं, ये हैं मा, पूर्णा माता, भक्तों की भीड एवं उनकी आस्था देखकर, आपको खुद बखुद मा की महिमा का अंदाजा तो लगही गया होगा, मा के इनी भक्तों में शुमार है, एक भक्त परिवार, नरेंद्र जैस्वाल, एवं उनकी पत्नी, जानकी देवी इस बार माता से क्या मननत मागने वाली हैं? अरे क्या नहीं दिया माता जी ने, सब कुछ तो दिया है, अन, धन, इज़द, बेटा, पोता, अब कुछी दिनों में पोती की भूबी आ जाएगी, बस चीनता तो सिर्फ एक ही बात की है, कि माता जी पर सोने का च्छत्तर चुड़ जाए, तो मेरे मन को शांती मिल जाए पूर्णा किरिमा, आलोग बाभू, इस बार भी नहीं आए, जी नहीं, आजकल उनकी विस्तता कुछ जाधा बढ़ गई है, ये लिजे, अरे लखाजी भी आ गये, मैं आपको कहने ही वाला था, कि आज रात को लखाजी का बहुत ही भव्य जागरण है, और आप रात को जरूर आईएगा, अहो भाग्या, लखाजी के जागरण में हम आउश्य आएंगे, ये तो हमारी खुश किसमती होगी, चैमाता दिखुश माओ भाँ, मायो भाँ, माओ भाँ, माँ, माँ, माहो भाँ, माँ, मार- Lessons Neverend Allah Our पुर्णा गिरी मा पुर्णा गिरी धबतों पे तुमने किर्पा करी जो भी शरण में आया तेरी उसकी मा तूने जोली भरी जे हो पुर्णा माईए परबत है उचा उचा भवन है उचे भवन की उची चड़ाई जिसको मिले मा दर्शन तुम्हारे खुशिया जमाने की उसने पाई जग में है तेरी महि मा बड़ी पुर्णा गिरी मा पुर्णा गिरी धगतों पे तुमने किर्पा करी जे हो पुर्णा माई जे हो पुर्णा माई लहरे में चलती जब सारदा की धोती है पावन पगमा तुम्हारे पगमा तुम्हारे पगमा तुम्हारे वो मौत से भी दरते नहीं है जो तेरे चर्णों के हैं पुजारे करती है रक्षा तु हर घड़ी पुर्णा गिरी ना पुर्णा गिरी भगतों पे तुमने किर्पा करी जे हो पुर्णा माई जे हो पुर्णा माई जे हो पुर्णा माई मंदिर बनाना जूटा दिखावा पाखंड जूटा पैसे की ताकत तुम ना दिखाना तुम ना दिखाना दुश होती मा भेट ले चूंगडी पुर्णा गिरी मा पुर्णा गिरी धगतों पे तुमने किरपा करी जे हो पुर्णा माईए कि इतनी सुबह सुबह किसका फोन आ गया है हलो बेटा अभी तक सो रहा है हो नहीं पापा वो रात को देर हो गई थी बस आपसे बात करते ही जाग गया नमस्ते इस बार मेले में नहीं आये तुम नहीं पापा एक बहुत इंपोर्टेंट मेटिंग आगे थी इसके लिए बेटा काम काज तो जिन्दगी में चलते ही रहते हैं इसी में टाइम निकाल के आ जाओ जी पापा मुझे फोन दीजे मुझे भी बहुत से बात करना चाहती है ओके पापा एक मिनिट जानू जानू उठो न उठो न उठो न जानू जानू प्लीज अरे मां आपसे बात करना चाहती है जैन से सोने भी नहीं देतें जानू उठो न प्लीज आइम मिलेगा तो बात कर लोंगी न जानू प्लीज अहाँ बिटा बहु अभी तक सो रही है आपकी माता जी तो नहाद होकर पूजा पार्ट करके मुझे नाश्टा भी करा चुकी है पापा मा को पूजा पार्ट के अलावा और कोई काम भी तो नहीं है ना मैं शीला की मा से बाद में बात करा दूगा और पापा, आप हमेशाए शीला को मा से कमपेर क्यों करते हैं? क्योंकि माताजी के बाद पूरे घर की जिम्मेदारी उन्हीं की तो है और घर के बुज़ूर्गों से तुल्णा नहीं की जाती, उनसे कुछ सीखा जाता है बेटा ऐके ऑके पपा अच्छा आमन का हैं अमन अरे बता आमन तो आप तक आफिस भी बहुंच गया होगा को साइ जुँआ जुँए जुँए जहें मापूला गड़ा गड़ा चाचा आप तो गाओ जाने वाले थेना क्या होगा गयह नहीं नहीं बेटा गाओ में पैसा भेज दिया हूं वह का काम तो ओजा एगा यहां का काम भी जरूरी है नरे चाचा उब पर जिंदगी बीच जाती आए लेकिन काम कभी खत्मी को काम तो चलते रहेगा आप जाईए और गाहां से घूम के आईए ठीक है ठीक है बेटा कि मोहन मनिश के साथ अंदर हो मैं आई कमिन सा येस कमिन मैंने आप दुनों के इसलिए बुलाया है कि दादा जी का आदेश हुआ है कि इस दिवाली सबको दो महिने की तंखा बोनस में दी जाए सर दो महिने का कहीं ज्यादा तो नहीं हो जाएगा वैसे तो वो लोग अगले साल चार महिने का डिमांड करने लगेंगे यहां पर काम करने वाले सारे लोग एक परिवार के जैसे हैं और यह आमदनी यह भी तो इन्हीं की बदौलत है ना तो इन्हें देने में क्या तकलिफ भाई जो इसके हगदार हैं उनको ही तो दे रहे हैं ना वैसे यह दादाजी का अदेश है इसका पालन किया जाए यह सर अब आप दोनों जा सकते हैं अपने काम पर ध्यान दीजिए यह सर सजना सजूंगी प्यारे करूंगी सजना सजूंगी प्यारे करूंगी सजना सजूंगी प्यारे करूंगी जनम जनम तेरे संग में रहूंगी सजना सजूंगी प्यारे करूंगी सजना सजूंगी प्यारे करूंगी तुझे ना देखूं तो मुझे चैन नाए भीगी रातों में तेरी आदसता है तुझे ना देखूं तो मुझे चैन नाए भीगी रातों में तेरी आदसता है सजना सबरना तेरे लिए है मैं तेरी तू मेरे लिए है दुनिया में सबसे कहूंगे हाँ सजना सजूंगे प्यार करूंगे भी हूँ तेरा प्यार ही सजना है मेरा गहना मेरे ही दिल में तुम हर दम रहना तेरा प्यार ही सजना है मेरा गहना मेरे ही दिल में तुम हर दम रगना हम दोनों की प्रीत अमर है देंगे गवाही धरती गगन है सजना सजूंगे प्यार करूंगे जनम जनम तेरे संग में रहूंगे सजना सजूंगे प्यार करूंगे सजना सजूंगे प्यार करूंगे नई चलते हैं हाँ अभी थोड़ी दूर और आराम कर लो नई नई फिर चलते हैं आराम देना जी ठीक है जासाथी माजी थोड़ी दूर और है एक मिनट आप यहां बैड चाहिए ठीक है माजी अरे अरे उठी भेया उठी आराम से चोड़ तो नहीं लगी आप यहां बैठ चाहिए बैठ चाहिए हां आराम से थोड़ा आराम कर लीजे फिर जाहिएगा ठीक है यहां जै माता दी जै माता दी कीतनी उच्छी लड़की है, भाधी संस्कारी है प्रणाम पंडेजी जे माता दे लीजी मा, मा के बाद आपको ही मा माना, हर सोख दुख, हर खुशी, सब कुछ आप से ही बाटा अब आप से क्या छुपाना? मैं आमन को दिल से चाहती हूँ, उन्हें मेरा जीवन साथी बना दो मा, अपनी इस गरीब बेटी का मान रखना, मान रखना, मा येलो बीटिया चल्दी हो बंडेजी, प्रणाम जे माता दे, खुश रहो, खुश रहो बंडेजी जी? आप इस लड़की को जानते हैं? अरे, इसे कौन नहीं जानता? ये बगल के गाउं के शर्मा जी की लड़की है बड़ी ही नेक दिल, संसकारी और धार्मिक है माँ पुर्णा के रिए, हमें अपने पोते के लिए ऐसी संसकारी लड़की चाहिए ए देवि माँ, अगर आपकी कृपा हो तो यही लड़की हमारे घर की शोबा बंड कर आजाए कृपा कीजिए माता जी, कृपा कीजिए अरे इसकी ख्या ज़रूत है अच्छा तो हम चलते हैं नमस्कारी नमस्ते नमस्ते चलो आगे बिटा जी पिता जी आज कल की लड़किया खुश्रो आज कल की लड़किया पढ़ाए लिखाई में ध्यान देते हैं और तु घर से मंदिर और मंदिर से घर कितनी बार कहा कि तू आज कल की भी पढ़ाई कर ले लेकिन तू तो सुनते ही नहीं और आम भजो शर्माजी अरे भए यह क्या बखे जाप है जो मुझमे आरा है अंडशन बखे जा रहे हैं तनीक भी नहीं सोचते कि क्या बोल रहै और नहीं को आज स्वाँ गई एक?」 अरे शर्माजी मैं कैसे नहीं आऊंगी, मैं तो हर जगर रहती हूँ, पूरे गाउ की बुआ हो न, मेरी नजर सब पे रहती है, कोई मुझसे छुप नहीं सकता, इसी लिए मुहले भर की मैं बुआ हूँ आपको पता है बुआ जी, समय बदल गया है, आज कर लोग लड़कियों से ये नहीं पूछते हैं, कि लड़की पूजा पाठ करती है कि नहीं, आपको पता है, आज कर लड़कियों से ये पूछते हैं कि कितनी पड़ी लिखे ये लो तो इसमें कौन सी बड़ी बात है अरे कह दो कि बिटिया मैट्रिक पास है हाँ भाई और क्या और क्या बोलोगी ये तो बहुत बड़ी बात है हाँ लो अब भला ऐसा कहेंगे तो कोई शादी करेगा ही नहीं अरे शर्मा जी आज तक किसी की बिटिया कुवारी रही है जो अपनी रानी बिटिया कुवारी रहेगी देखना जहां जाएगी बहुत बड़े घर में जाएगी हमारी बिटिया रानी तो ठीक है अब जहां शादी तैय होगी अब आप ही चलियेगा ये लो तो इसमें कौन सी बड़ी बात है हां हां मैं तो जरूर जाओंगी और वो भी अपनी बिटिया रानी के लिए क्यों नहीं जाओंगी अब आपसे तो कोई जीतने वाला है नहीं अब पता नहीं माता जी जाने किस घर में जाएगी यह शर्मा जी राम राम भजो जब सब कुछ माता रानी पे छो समझे ना आपको अपसोचने की जरूरत नहीं है हां कि नमस्ते पापा अमन क्यों गाव में अपनी लाइफ स्वायल कर रहा है दिली आजा बेटा यहां इतना बड़ा बिजनेस है कौन संभालेगा इसे यहां पेपी तो बिजनेस है ना पापा और मैं आ गया तो दादा दा दादी को कौन संभालेगा अमन तुम्हें पता है तुम्हारी ममी कितना याद करती है दादी भी आपको बहुत याद करती है पापा एक बार तो आए ओज शट अप करोड़ों का बिजनेस है यहां और मैं वहां चलाओं जानते हो कितनी मुश्किल से एंपायर ख़ड़ा की क्या है मैंने मेरे वहां आने का मतलब है करोड़ों के बिजनेस का लॉस है और आए कांट ओलेट आल देस जिस्ट कीप फोन डाउन एंड शट अप सर यह शीला कंस्ट्रक्शन की फाईल है रख दीजिए साब जी नमस्ते क्या बात है साब जी आपके मंदर का पुझारी हूं तो साब जी दो मेने से मुझे तनख़ा नहीं मिली है जिसकी पूजा करते हो उससे तनख़ा लेलो जाओ चला जाओ पूजा करते हैं मिस्टर कुमार अंदर आए अब जी सर आपने याद किया मुझे मिस्टर कुमार इस पंडित को किसने अंदर आने दिया सर बहुत जित कर रहा था तो देखे पंडित आफिस में आता है सिर्फ अगरवती जलाता है और महीने की पांच-छजार रुपे तनख़ा लेता है आगे से मना कर दिजिए उससे ओके सर सर सम वाइन्स के बिल्स हैं वाइन्स के बिल्स हां तो ठीक है ना पेइमेंट करवा दीजिए ना और हां मेरे लिए वोड का और मैं के लिए जेन और करवा दीजिए ओके सर झाल क्या करूं आपका प्यार चुखीजिन दिल पेचेन आपका होता है और इल्जाम हमारे प्यार पियार पियार कि इसलिए तो आया हूं कि ना दिल बेचैन हो ना इल्जाम लगे अब तो बस आपके नाम के साथ मेरा नाम लगे अब आप जवाब भी नहीं देंगी तो मैं दादी से क्या बोलूंगा खामोशियां भी तो कुछ कहती है खामोश्यां की जुबां दोरी होती है कहीं में हांको ना और ना को हां समझ बैठा तो हवाओं की खुशी पत्ते न समझे लहरों का उनमात किनारे न समझे आखें आखों के इशारे न समझे तो फिर एक दुसरे को चाहने का क्या फायदा गुस्ताके के लिए माफी चाहता हूं एक माफी में दूसरी गुस्ताकी अब मैं जाओं अब जाए नहीं तो मेरे पिता जी आ जाएंगे जै माता दी जै माता दी अरे आपने तो मेरे मन की बात कह दी हाँ हाँ सच मैं मुझे वी ओ लड़की बहुत पसंद है लड़की तो अच्छी है लेकिन हमें एक बार अमन से पूछ लेना चाहिए हाँ मुझे पता है आप मुझे बहुत प्यार करते हैं लेकिन क्या आपके दादा दादी मुझे बहु की रूप में स्विकार करेंगे ऐसा क्यों बोली हो नंदनी तुम तो जानती हो ना मैं तुमसे कितना प्यार करता हूं और जब वो लोग मुझे इतना चाहते हैं तो सो तरह निकरे ऐसा ही हो जै माता दे जै माता दे जै माता दे जै माता दे अच्छा मीट आलोग अंकल एंड शील आंटी हेलो अंकल हेलो आंटी हेलो अच्छा मामा मैं बहुत थक गई हूँ मैं फ्रेश होने जा रही हूँ ओके बिट्टा ठीज़ जाओ आलो यह मेरी बेटी है अच्छी है खूसूरत है क्या सोचे तुम बताओ मुझे तो डॉली की शादी अमन से करने में डबल प्रॉफिट नजर आ रहा है एक वेल रेपुटेटिटिट फैमिली में रिष्टा दूसरा बिजनेस में प्रॉफिट तो करो बात तुम करो बात ठीक है मैं ही बात करता हूँ यस ओके ठीक है ना अफकोस ठीक है ओके प्रणाम दादाजी प्रणाम दादी माँ बेठो यलो यलो दादी माँ जान पाज करना अमन बेटा जी दादी तुम शादी कर लो शादी हाँ हमने तुमारे लिए बहुत अच्छी लड़की देख रखिये लड़की और आपने देख रखी है हाँ क्यों तुमने भी देख रखिये क्या नहीं नहीं दादाजी अगर हो तो बता दो तुम्हें अगर कोई पसंद है तो बटा दो नहीं दादी आप लोग की पसंद ही मेरी पसंद है अच्छा मैं चलता हूं मुझे ओफिस के लिए लेट हो रहा है क्या हुआ इसे अच्छानक इसका मुझ क्यों उतर गया हुआ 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 क्या हुआ आज आप उदास क्यों देख रहे हैं नहीं ऐसे कोई बात नहीं कुछ बात तो है आज सुभा आपने मेरे वाटसप का जवाब भी नहीं दिया क्या हुआ वो थोड़ा नैट का प्रॉब्लम था बस इतनी सी बात मुझे बिलकुल बुरा नहीं लगा अच्छा एक बात बताएए आपने दादी जी से हमारे रिच्टे के बारे में बात की हुआ होई बात फिर क्या बोली वो नंदनी उन्होंने मेरे लिए किसी और को पसंद कर लिया है फिर आपने क्या वोला उन्हें मुझे कुछ बोलने का मौका ही नहीं मिला वो इतना खुश हो के बोल रही थी कि अगर मैं कुछ भी बोल देता तो उन्हें बहुत दुख होता नंदनी मैं अपने दादा दादे को दुखी नहीं देख सकता फिर हमारे प्यार का क्या होगा मा पुर्नागरी सब ठीक कर देंगे मुझे मेरी मा पर विश्वास है प्रेडाम नमस्ते अई बेठी हाँ बेठा आपके पिता जी कहां है जी पिता जी कुछ काम से गए हैं अभी थोड़ी दिन में आते होंगे हमें उनसे मिलना है जी आप लोग बैठिये मैं अभी आती हो ठीके देखा कितनी संसकारी लड़की है खुबसूरत है घर का सारा काम भी करती है अमन के लिए इतनी इच्छी लड़की मिल ही नहीं सकती बिलकुल हाँ सुनो देख के तो लगता है काफी संसकारी लोग है जी लेजिए पेटी तुम्हारी मा का है जी मेरी मा का मेरे बच्वन में ही स्वरवास हो गया था कोई बात नहीं मैं तुम्हारी मा जी से हो ना जी अच्छा बेटा अब हम लोग चलते हैं तुम्हारे पिता जी आए तो उनसे कह दे ना नरेंदर जैस्वाल जी उनसे मिलना चाहते है जी ठीक है प्रणाम सुखी रहो कि अरे बाबुजी काम होगे बाबुजी काविटा पानी पिलाओ जा हां बाबुजी कोई नरेंदर जैस्वाल जी आया थे आपसे मिलने के लिए क्या हां नरेंदर जैस्वाल जी मुझसे मिलना चाहते हैं जी अभी अभी तो गए हैं मेरे ग़र आये थे हां आप इतना खुश क्यों हो रहे हैं कौन है वो अरे क्या हो बाबुजी आप इतना खुश कौन है वो अरे बेटी तुम नहीं जानती हो बहुत वड़े आदमी है वो धर्मात्मा है वो यह तो मेरा सौभाग्य है कि वो खुद चलकर मेरे दर्वाजे आये पिटा अरे बाबुजी पानी तो पीलीजे पानी बाद में पीले अरे शर्मा जी नमस्कार हाँ उससाब गये थे मिलने के लिए और हम उसमय घर पे नहीं थे हैं वहीं मिलने के लिए आया हूं आये मैं मिलवाता हूं आप बैठिये में मालिक को बुला कर लाता हूं जी नमस्ते बैठिये आप खड़ी है और मैं कैसे बैठ सकता हूं आप तो हमारे पूजय निये हैं आपके बैठे बेनाम कैसे बैठ सकते हैं बैठिये शर्मा जी जी आप हमारे खांदान पर एक हैसान कर दीजिए जिस खांदान का पूरे गाओं पर इसान है मैं भला गरीब आदमी क्या एसान कर सकता हूं शर्मा जी आपके घर में आपने जो कोईनुर हिरा छुपा के रखा है ना उससे हमें दे देजी शर्मा जी आपकी बेटी को हम अपने पोते के लिए माग रहे हैं मुझे तो मुझे तो अपनी बेटी के किस्मत पर याकिन ही नहीं हो रहा है मैं अगर अपनी खाल के जूते भी बनाकर आपनों को पहनाओं तो भी कम होंगे ऐसी बते नहीं बोलते मैं दन्य हो गया मुझे आग्या दीजिए मुझे यह सुचना अपनी बीठी को सुनानी है नमस्ते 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 बहुत अच्छे इंसान है हां सच में नंदिली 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 बेटा जी बाबुजी क्या हुआ बेटा तुम्हारी प्रार्त्रा सफल हो गई माता ने सुन ली चमतकार हो गया बेटा अरे लेकिन हुआ क्या अरे पगली नरेंदर जैसवाल जी तुम्हें अपने घर की बहुपनाना चाहते हैं तेरी किसमत जग गई बेटा क्या हुआ बेटा तुम्हारा खिला हुआ चेहरा मुर्जा क्यों गया यह सब बाते सुने के बाद तुम्हें खुशी नहीं हुई ऐसे बात नहीं है पिता जी नहीं नंदनी कुछ तो है क्या बात है क्या बात है पिता जी मैं किसी और से प्यार करती हूँ नंदनी अपने किसमत को अपने ही पैरों से ठोकर मत मार अरे अरे नंदनी अरे बिटिया ऐसे किसे ठोकर मार देगी मैं आ गई हूँ ना इसकी बुआ अभी पैसला कर दूंगी अच्छा हुआ अच्छा हुआ आप आले समझाए इसे समझाए हां मैं समझाती हूँ बिटिया तुम्हे अपने पिताजी का प्रस्ताव मानना चाहिए और यकीन करना चाहिए लेकिन बुआ मैंने अपनी मा पोर्णा देवी के सामने वचन लिया है अरे तो वचन तोड़ दो और समझ लो कि मैं ही मा हूँ मैं अपनी मा की नजर में जूठी हो जाओंगी बिटिया ऐसा कुछ भी नहीं है वो भी मा है जब तुम मा का मान रखोगी तो अपनी पिता के भी भरोसे का ख्याल रखोगी ना और अभी कौन से तुम्हारी शादी होने जा रही है अरे अभी इन सब बातों के लिए बहुत वक्त है अभी बातचित होगी बात व्यवार होगा लोग तुम्हें देखने आएंगे बिठिया तुम तो अभी से घबरा रही हो नंदिनी सब माता राने की कृपा है ये सब उने की करामात है बेटी माता पर भरोसा करो समझी समझी शर्मा जी अब चिंता करने की कोई बात नहीं है जब तक ये बुवा जिंदा है ना तब तक आपका कोई भी काम बिगड़ने नहीं दूंगी अच्छा समझाए इसे बिठिया अब बाद में आना यस मैं क्या हुआ अब उदास है मैं अपने पिताजी को नान नहीं कर पाई उन्होंने मेरी शादी तै कर दी है आपका विश्वास्त मैंने तोड़ा ही और साथे साथ अपनी मा की नजरों में जोटी पड़ गई कहां हो रही है शादी कोई बहुत बड़े लोग हैं उन्होंने मुझे पसंद कर लिया है और कौन है वो लड़का कोई नरिंद्र जैसवाल जी है उन्हें की पोते के साथ हाँ हाँ बहुत ही बढ़िया परिवार है वो लड़का तुम्हें बहुत खुश रखेगा मैं भी जानता हूं इस परिवार को यह आप कह रहे हैं कि मैं खुश रहूंगी यहां नंदनी क्योंकि वो लड़का मैं ही हूं और नरेंद्र जैसवाल जी मेरे दादा जी है आप सर्च किया रहे हैं हाँ नंदनी लड़ीज और जेंटलमेन और अटेंशन प्लीज इस अपार मेरे विए विए जाए न जी आप रहे हैं तो ने रहे हैं तो आप स्क्राइख को आप इस कंपनी की बुनियात मेरे बेटी डॉली और मिस्टर आलोक के बेटे अमन के शादी के साथ रखी लिए इसलिए आप सब दुआएं दीजे और इस कमपनी के लिए वी दुआ किजी थांक यू आज भाबी जी होती तो कितना अच्छा होता ओ येस बट एक जरुवी काम से उन्हें दुबाई जाना पुला एक मिल्टिंग के लिए दीजे थांक यू एंजॉय दपारडी लेडिस एं सब्सक्राइब के लिए अगेन वन स्टेप अहेड अब देखना हर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग पे हमारी ही कंपनी का नाम होगा वाव दॉली एन अमन कंस्ट्रक्शन कंपनी और अल क्रेट गोस तो यू डालिंग एम इस फालो बेटा कैसे हो हां पापा गया थीक हूं तुम्हारी मान आमन की शादी पकी अ क्था एशें कर सकते हैं वुट हैं उन्होंने आमन की शादी फिक्स कर दी और जो लुट हमारा माली आप लुग बन बैठों गुण बहु लड़की गरीब हैं लेकिन बहुती संसकारी और खुबसुरत है संसकारी है तो क्या उसके संसकारों की माला पहनू अरे उसके पास ना चाही स्टेटर्स ना अची सोसाइटी और ना ही पैसा क्या मिलेगा बहु पैसा ही सब कुछ नहीं होता अफकोस पैसा होता है आप लोगों को क्या मालूम अनपर और गवारों के बीच में रहने वालों को उची सोसाइटी और उचे स्टेटस के बारे में कुछ नहीं मालूम बहु अमन पर हमारा भी उतना ही हक है इसी लिए इसी लिए आप उसकी जिन्दगी बरबाद कर रही है और हम यहाँ बैले चुपचाप तमाशा देख रहे हैं एक बात कान खोल कर सुन लीजिये माजी यह आपके बेटे चुपचाप देख सकते हैं लेकिन मैं चुप नहीं र जहां हैं वहां शांती से रहेहें और हमें भी शांती से रहने दीजिये बहु को सच्पाराइब हम से घल्पती हो गए हमें माफ करता है और शांत होजाओ माफी माइफट क्वाल है अमन की शादी ऐसे कैसे फिक्स कर सकते हैं वोग आप तो सब कुछ जानते हैं न मा जिनके खुशियों के काम ना करती रहे आज आज मैं उनके लिए दुश्मन बन गए की वणने माग कि ममता नाटट लगने लगी ऐसा ऐसा क्या हो गया मा ऐसा मेरा क्या क्या किया ऐसा क्या हो गया इसमें गल्ति हमारी थी और मन उन्हीं का बैटा है ना हमें उनसे पूछना चाहिए था किसी के ऊपर अपनी भावनाओं को जबर्दस्ति थोपना तो ठीक नहीं है ना इस बात को सोचने में हमने बहुत थेर कर दी अब समय बहुत बदल गया है मदू तुम रो मद सब ठीक हो जाएगा दीरज रखो मदू माँ सब ठीक करेंगी जे बददी अपने हिस्ते की ने किया वक्त करहते कर ले अपने हिस्ते की ने किया वक्त करहते कर ले वक्त कहीं ये रूठ न जाए वक्त कहीं ये रूठ न जाए कुछ तो वक्त से दर ले तू अपने हिस्से की ने किया वक्त के रहते कर ले अरे अपने हिस्से की ने किया वक्त के रहते कर ले वक्त जो गया हाथ से निकल वक्त से मांगेगा दू कल वक्त नहीं देने वाला पल वक्त नहीं देने वाला पल सोच इस मुश्किल का कोई हर पश्तावे का वक्त न आये पश्तावे का वक्त न आये जान वक्त का धर ले अपने हिस्से की ने किया वक्त के रहते कर ले तू अपने हिस्से की ने किया वक्त के रहते कर ले कि उतने हाँ sovereign हẁ डिंग הנग? पहो पस glorhed हो अत्लिक मातो बनिग हाँ अत्लिक मात关 कहो अत्लिक वदी हाँ अत्लिक का खो अत्लिक वदी हाँ का जदी हाँ झुक झाहा न प gluten amazing वसुरूूूू कर दो कर दो रंट बल्ड आपको साक्षी मानकर मैंने अमन को जीवन साथ ही चुना फिर भी अमन मुझसे दूर चला गया क्यों मा हमेशा आपके बेटी के साथ ऐसा क्यों होता है क्या कमी है मुझ में सारी खुशिया हमेशा मेरी चोकर से क्यों जाती है मा क्यों बताओ मा बताओ नहीं विठिया सब दोश इन्हीं का है नहीं तो वो यहां से जाता ही क्यों पर तुम चिंता मत करो तुम्हारी बुआ भी जिन्दा है मैं दिली तक जाओंगी और उसे ढून कर लाओंगी वो कहा जाएगा तुम्हें छोड़कर तुम बिल्कुल चिंता मत करो जै माता दी आओ अमन कहा तुम गाओं में पड़े थे अरे शेहर की बात ही कुछ और होती है आओ आओ मान देखो कितना बड़ा ओफिस है तुम्हारा कितने केबिन हैं यहां मौनिंग गूड मौनिंग यह देखो कितने लोग काम कर रहे हैं आओ मेरे केबिन में देखा अपने बाप का रुट्बा और शाहरत इस शेहर के बड़े-बड़े बिजनसमेन आप लोग जै यह देखो यह है शीला हाइट फिफ्टे सिक्स करोड का प्रोजेक्ट है यह और वो है शीला टावर अल्मस्ट कंप्लीट है तिक से सिक्स करोड और यह है शीला कंस्ट्रक्शन्स अल्मस्ट हाफवे एटी सिक्स करोड का प्रोजेक्ट है यह समझे पर इसमें तो दादी के नाम के कोई भी बिल्डिंग नहीं है पापा ओ हो अमन तुम समझते क्यों नहीं हो अरे यह सब कुछ तुम्हारा है सर्फ तुम्हारा और तुम यह सब छोड़के वहां गाउं में बैठे थी वाँ गाउं में क्या है यह शहर है यह नाम है शौरत है डिवल्मेंट है आव यहां बैठो यह कुरसी तुम्हारी है सर्फ तुम्हारी आव बैठो शाबाश बैठो बैठो बैठा मालू मैं आई तुम्हारे यहां आजाने से तुम्हारी माँ कितने खुश है मिस्स शाम हलो गुद मॉर्निंग हाई शीला कैसी हो आप गुद हाव यू हाव यू हाव यू हाव फाइन और बताव क्या हो रहा है लुड्श शाम मैं सो है क्या है। वाव अमन आगया याव ध्या क्याराई खिया यहां तुम्हार करना है यहां जब हो अइवत करनी यहां का थिल्माέ Посfl襲 करनी एि चम्हारे अगर शे Beimताष फिक्वार普श करणा है और वैसे भी अमन यही रहने वाला है कल अपनी मम्मी पापा के साथ आजाना ओकी आंटी बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई रामू, मोहन, लच्छू, कहां मर गए सब के सब जी मैलकिल वो वो पेंटिंग किसने उतारी बॉल बॉल किसने उतारी यह पेंटिंग क्यों और किसके कहने पर मेरे कहने पर बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई- पूर्णागिरी के आशिरवाद से ही हैं। आप होंगे, हम नहीं। और वैसे भी ये पूजा आरती करने से पैसे नहीं आते। माइंड यूज करना पड़ता है, माइंड। ये फोटो नहीं थी, तो क्या हमारा कोई स्टेटस नहीं था? पैसा नहीं था? पता नहीं, कब इन सब चीजों से बाहर निकलेंगे आप? माइ गॉड, तंग आ गई हूँ मैं! बेटा इधर आओ, या आओ, जी, दादा जी, तुम्हें थपड़ लगी, मुझे बुरा लगा, कोई बात नहीं, वो नादान है, कोई बात नहीं, दादा जी, दादा जी, वो जो माता रानी है, वो सचमुच बहुत बेखता है, करता है, करता है, या जी, दादा मैं, जी, दा जादा है, कोई है, कोई भगा बेखता है, दादा है, या, वो सचमुच हाँ मैं, वो तादादा है, फुम्हें एंता है, मुआच बुम्हें प pray च któ enवे मैं, सम्न, सम्न, सन, स्क्राओभरम yapıliş मैं, से 큰 दोचиться। झाल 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 झाल